हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 4। देखो क्या कह रहा है, a boat covers 32 kilometre up stream. Okay, तो यहाँ पर वही लेट वाली कंडीशन करेंगे। हमें फाइंड क्या करना है, बोट की स्पीड स्टिल वाटर में और स्ट्रीम की स्पीड निकालनी है। सबसे पहले लेट करो इन दोनों को, let speed of boat in still water, बिल्कुल आराम से समझना ना, x kilometre per hour. Okay, next speed of stream, जो बहता हुआ पानी है ना, वो y किलोमीटर पर आवर। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। अब मेरी बात सुनना, आ, हम यहाँ पर निकालते हैं down stream speed. Down stream जो स्पीड होती है हमारे पास कितनी हो जाएगी वो, एक्स प्लस वाई। क्या होता है इसका मतलब, जब आपके पास बोट और वाटर जो है वो दोनों एक डायरेक्शन में जा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट है आपके पास तो स्ट्रीम स्पीड, वो क्या होनी चाहिए, x minus y kilometre per hour, ऐसा ही होना चाहिए ना। बिल्कुल सर, होनी तो ऐसी ही चाहिए। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया, बिल्कुल आ गया। अब आगे सुनना, डाउन स्ट्रीम स्पीड हो गई, अप स्ट्रीम स्पीड हो गई मेरे पास। ठीक है, अब मैं आपसे ये कह रहा हूँ, ये बोल रहा है क्वेश्चन ऐसा, boat covers 32 kilometre in up stream and 36 kilometre in down stream, यानी डाउन स्ट्रीम के वक्त जो उसका डिस्टेंस है वो कितना दे रखा है, 36 किलोमीटर दे रखा है। मुझे यहाँ पर टाइम गिवन है नहीं, तो मैं इसको टी वन लेट कर लेता हूँ। ठीक है, अगर मुझे यहाँ पर टी वन फाइंड करना है, अगर मुझे यहाँ पर टी वन फाइंड करना है तो फॉर्मूला क्या होता है यहाँ पर, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ऐसा ही होता है। अगर मैं लगाऊं तो डिस्टेंस 36 है और स्पीड इसकी x प्लस वाई है। क्लियर है? ठीक है, अब आ जाओ यहाँ पर, स्ट्रीम के अंदर जो डिस्टेंस दे रखा है मुझे वो कितना दे रखा है, 32 किलोमीटर, और यहाँ जो टाइम है पता नहीं, तो टी टू मान लेते हैं इसको। अगर मुझे यहाँ टी टू फाइंड करना हो तो मैं यहाँ पर डिस्टेंस अपॉन स्पीड लगाऊंगा, और डिस्टेंस कितनी है मेरे पास 32, और स्पीड कितनी है मेरे पास x माइनस वाई। ये भी आर में कंडीशन है, ये भी आर में कंडीशन है। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, according to question, according to question अगर आप थोड़ा फोकस करो तो ये बोल रहा था कि इन दोनों का जो टाइम है वो कितना है, 7 आवर है। तो T one plus T two मिला के कितना होना चाहिए, 7 होना चाहिए, होना चाहिए नहीं होना चाहिए? ठीक है, तो टी वन की कंडीशन क्या है, 36 upon x plus y plus T two की कंडीशन क्या है, 32 upon x minus y equals to 7। This is your first equation. ठीक है, इसको पीछे लिख देते हैं अपन, 36 upon x plus y plus 32 upon x minus y equals to 7 R. This is your first equation. ठीक है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कर रहे हैं हम ये।
अब ध्यान दो सेकंड कंडीशन में, अगेन अगेन सेकंड कंडीशन में ये कह रहा है if it cover 40 kilometre up stream, अगर ये अप स्ट्रीम में 40 किलोमीटर कवर करता है तो जहां 32 था वहां पर कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा, और अप स्ट्रीम मतलब x माइनस वाई इसका टाइम, और 48 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम के लिए तो 48 अपॉन डाउन स्ट्रीम के लिए क्या दे रखा है मुझे यहाँ पर, डाउन स्ट्रीम के लिए मुझे दे रखा है x प्लस वाई। इन दोनों का जो दे रखा है टाइम कितना है, 9। मुझे बता दो पहले तो यहाँ तक किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट है क्या? यहाँ तक बिल्कुल आराम से चेक कर लो, जो भी स्टार्टिंग से क्या फिर से पीछे वाली स्लाइड ले लेता हूँ मैं, इसको आराम से आप देख लो, है ना। क्लियर है, अच्छे से देख लिया, कोई डाउट नहीं है, बिल्कुल आराम से पॉज करके नोट डाउन कर लो कि सारी चीज मैंने कैसे बनाई है। अब यहाँ तक हम पहुंच गए हैं, ठीक है। अब क्या करना है, अब आपको क्लास टेंथ में याद होगा इस टाइप के हमने रिड्यूस्ड इक्वेशन फॉर्म देखी होगी आपने, शायद 3.6 एक्सरसाइज के ना, थर्ड चैप्टर था आपका इक्वेशंस वाला, substitution, elimination, cross multiplication methods वाला ना, उसमें ये एक एक्सरसाइज थी 3.6, जिसके पास ओल्ड बुक होगी ना उसमें देखना, उसमें मिलेगी आपको। वैसे कट गया था ये वाला पोर्शन, रिड्यूस हो गया था आपके पास, बट बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ओल्ड बुक से पढ़ा था तो आपने ये वाला इक्वेशन भी पढ़ा होगा इस टाइप से। यहाँ हम क्या कर सकते हैं, अगेन लेट कर सकते हैं एक इक्वेशन जहां हम x प्लस वाई को a मान लेते हैं एंड x माइनस वाई को हम b मान लेते हैं। अब क्या होगा, यहाँ वैल्यू चेंज हो जाएगी, ये तो 36 अपॉन ये पूरा ये जो 1 बाय ए था, ये एक सेकंड एक सेकंड एक second, 1 upon x by a को x प्लस वाई को लेट करना है और यहाँ one upon one by one upon x minus y को करना है। समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ? मतलब कि ये पूरी जो इक्वेशन है ना, अगर ये वन है तो one upon x plus y की जगह पूरा ए आ गया है और one upon x minus y की जगह बी आ गया है। एक सेकंड, इसको थोड़ा सा और थोड़ा सफाई से लिख देता हूँ, कंफ्यूजन लगे, लगे आपको। One upon x plus y equals to a and one upon x minus y equals to b, ठीक है। अब आप देखो क्या चेंज होगा, इस पूरे की जगह तो ए आ जाएगा प्लस इस पूरे की जगह बी आ जाएगा और इसकी जगह क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, ठीक है। अब आपके पास ये कंडीशन हो गई है थर्ड। फोर्थ कंडीशन नजर डालो, 48a हो जाएगा प्लस 40b हो जाएगा इक्वल्स टू 9 हो जाएगा। This is your fourth fourth equation, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। अब मुझे ए और बी की वैल्यू निकालनी है, अब कैसे निकालते हैं देखो, अब आप क्या करो, या तो आप किसी एक कांस्टेंट जो है ए का जो कांस्टेंट है, कोएफिशिएंट है, उसको सेम कर लो दोनों तरफ, एलिमिनेशन मेथड लगा लेना, या तो हम ऐसा कर सकते हैं, ठीक है, या फिर सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज कर लेते हैं ना। तो हम बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड लिख रहा हूं मैं, सब्स्टिट्यूशन method क्या कहता है, अगर मैं यहाँ से ए की कंडीशन निकालूं तो 36 a equals to seven minus thirty two b, और अगर ए निकालना हो तो seven minus thirty two b divide by thirty six. This is your fifth equation. मैं क्या करूंगा, फिफ्थ को पुट करूंगा किसमें, फोर्थ वाली कंडीशन में। थर्ड से निकाली है, फोर्थ में पुट करनी है। Put equation fifth in equation fourth. Fourth देखो 48 और ए की जगह कितना आ जाएगा, seven minus thirty two b upon thirty six bracket close plus forty b equals to nine. ठीक है, ट्वेल्व से कट हो गया ये, फोर से ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा और यहाँ एलसीएम हो जाएगा। फोर सेवन से कितना हुआ ट्वेंटी एट, फोर से थर्टी टू जाएगा, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा twelve, one twenty eight b plus three से एलसीएम लेंगे, थ्री फोर ज़ा twelve, one twenty b, divide में कितना आता थ्री, तो इस डिवाइड वाले थ्री है और ये नाइन है, तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा ये भी। ठीक है, आगे चलूं, क्या बचा देखो, यहाँ तक एक बार आराम से पॉज करके नोट करके जो है आप फिर आगे बढ़ना। Twenty eight minus minus one twenty eight b plus one twenty b equals to three nine ज़ा ट्वेंटी सेवन। क्या किया मैंने देखो, twenty eight minus one twenty eight b था, माइनस वन ट्वेंटी एट बी, एक सेकेंड ये जीरो अलग आ गया, one twenty eight b plus one twenty b, three nine ज़ा नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन हो गया। अब ट्वेंटी एट को उधर भेज दो, वन ट्वेंटी एट में से वन ट्वेंटी जाएगा तो कितना बचेगा आपके पास, माइनस का एट बी बचेगा। ये इधर जाएगा तो ट्वेंटी सेवन माइनस ट्वेंटी एट कितना बचा, माइनस का एट बी इक्वल्स टू माइनस का वन। बी का वैल्यू कितना आ गया मेरे पास, वन बाय एट आ गया। मुझे बताओ यहाँ तक कोई डाउट है क्या, नहीं है। अब b equals to one by eight को आप पुट कर दो इन इक्वेशन फिफ्थ। ये बिल्कुल क्लास टेंथ चल रहा है आपके पास, है ना, कुछ ऐसी चीज नहीं है जो एकदम नहीं हो। यहाँ a की वैल्यू क्या थी, a equals to seven minus thirty two b upon a minus seven minus thirty two b upon thirty six. यहाँ पुट करो सेवन माइनस थर्टी टू बी की कंडीशन वन बाय एट और डिवाइड बाय थर्टी सिक्स। ठीक है, सेवन में से फोर गया तो कितना बचेगा, ठीक है, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा, ठीक है, ए का वैल्यू आ गया मेरे पास। अब मेरे पास जो दोनों वैल्यू आई है ए और बी की, उसको थोड़ा सा आप ध्यान से देखना ना, कैसे पुट होगा। आ, मैं यहाँ पर ए और बी की वैल्यू को पुट कर रहा हूँ किस इक्वेशन में, थर्ड इक्वेशन। देखो हमने जो लेट करी थी one by x plus y, one by x plus y equals to one by a था, and one upon x minus y equals to B था, ये वन बाय ए नहीं होगा ये, एक सेकेंड इसको सही करना, ओनली ए माना था मैंने इस इक्वेशन पर, ओनली ए माना था। अब देखो अगर मैं यहाँ पर वैल्यू पुट करता हूँ तो one upon x plus y equals to A का वैल्यू है वन बाय ट्वेल्व, तो ट्वेल्व इधर चला जाएगा, ये इधर चला जाएगा, तो twelve equals to x plus y बनेगा एक इक्वेशन तो आपके पास, जिसको मैं इक्वेशन मानूंगा इस बार सिक्स्थ। और यहाँ देखो one upon x minus y, B की इक्वेशन है वन बाई एट, एट इधर जाएगा तो eight equals to x minus y, ये हो गई आपके पास सेवेंथ इक्वेशन। बताओ यहाँ तक समझ में आ रहा है कि बिल्कुल फ्लो चल रहा है, एक एक पॉइंट लाइन से समझना कि मैं क्यों कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ। अब ये दो इक्वेशन बन गई, फिर से फिर से मैं इनको इक्वेशन को सॉल्व कर सकता हूँ और एक्स एंड वाई निकल जाएगा इजीली मेरे पास। तो नेक्स्ट स्लाइड पर लिखो x plus y equals to twelve, x plus y equals to twelve and x minus y equals to eight. इन दोनों क्या करते हैं, ऐड कर देते हैं ना, ऐड बोथ इक्वेशंस करो, ये दोनों कैंसिल आउट, ये two x twelve and eight कितना हो गया ट्वेंटी, टू से गया टेन टाइम, एक्स का वैल्यू कितना आ गया टेन आ गया। आगे देखो x equals to ten, put in equation one में टू में जहां आपको सही लगे, अपन मान लो वन में पुट करते हैं, x plus y equals to twelve, x की जगह टेन पुट किया, उधर जाएगा, y का वैल्यू कितना हो गया ट्वेल्व माइनस टेन यानी कि टू, यानी कि x जिसको आपने स्पीड ऑफ बोट माना था, speed of boat in still water वो आ चुका है ten kilometre per hour. Second, speed of stream water, speed of stream water जो कि आपने y माना था ये हो गया है टू किलोमीटर पर आवर। बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है क्या भाई यहां तक? तो this is complete example number four. इसमें कोई डाउट लगे तो आप फिर से रिवाइज करके देखना, और डाउट लगे तो फिर कमेंट में बताना, उसके लिए अपन कुछ ना कुछ रिजोल्यूशन देंगे। ठीक है, नेक्स्ट मिलेंगे एग्जाम्पल नंबर फाइव पर, तब तक के लिए बाय बाय।